जी दोस्तों, मैं Chandrashekhar Kumar math by CK में आप लोग का स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोग को पता है कि हम लोग एलपी टेक्नीशियन तथा अन्य सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए मैथ के सेशन को शुरू किए हैं, जिसमें हम लोग परसेंटेज को ख़त्म कर चुके हैं। ये profit and loss शुरू हुआ है। profit and loss में इससे पहले तीन क्लासें हो चुकी है, ये चौथा क्लास है। यदि आप लोग तीन वीडियो नहीं देखे हैं तो जाकर प्ले लिस्ट बना हुआ है, तीनों वीडियो देख लीजिए। ये बतला देता हूँ कि यूपी पुलिस के जो एग्जाम होने वाला है उसमें जो हम लोग सेशन कर रहे हैं, ये जो सेशन रेगुलर कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही बेनिफिट होने वाला है, जो कि इसी सेशन से आने वाला क्वेश्चन है। मुझे विश्वास है कि जो भी इस सेशन को रेगुलर कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए इस सेशन को शुरू करने से पहले आप लोग अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर कर दें ताकि आपके दोस्त भी इस सेशन से जुड़ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं इस सेशन को। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, आपके क्वेश्चन नंबर एक है, चटर्जी ने एक कार खरीदी और उसकी मूल कीमत पर पंद्रह प्रतिशत छूट उसे विक्रेता से मिली। उसने उसे फिर खरीद मूल्य के बीस प्रतिशत लाभ पर बेच दिया, तो उसे उस कार के मूल्य पर कितने प्रतिशत का लाभ हुआ? देखिए क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, तो चलिए इस क्वेश्चन को हल करते हैं। देखिए अंकित मूल्य, मान लीजिए अंकित मूल्य कितना है, सौ प्रतिशत है। अंकित मूल्य कितना है, सौ है। कोई भी वस्तु, कोई भी कीमत अपने आप में कितना परसेंट होता है, सौ परसेंट। अंकित मूल्य कितना है, सौ। मान लीजिए सौ, कितना छूट मिल रहा है, पंद्रह प्रतिशत का। यदि पंद्रह प्रतिशत छूट मिल रहा है तो पचासी में उसको खरीदा गया हुआ, ठीक, पचासी में खरीदा गया हुआ। बोल रहा है खरीदी पर बीस प्रतिशत का लाभ कमा रहा है। देखिए यहाँ पर बीस प्रतिशत का लाभ कमा रहा है, यानी कि एक सौ बीस प्रतिशत हो जाएगा। बटा में क्या जाएगा, कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, और दो पाँच दस होता है, यानी कि पाँच दूनी दस होता है, पाँच दूनी दस होता है। अब सत्रह पाँच कितना होता है, पचासी, और दो छक्का कितना होता है, बारह। अब सत्रह छक्का, सत्रह छक्का कितना हो जाएगा, एक सौ, एक सौ दो। तो देखिए अंकित मूल्य था उसका सौ, अब बेच दिया कितने में, एक सौ दो में, यानी कि उसको कितना प्रतिशत का लाभ हुआ, दो प्रतिशत का लाभ हुआ। उसको कितना प्रतिशत का लाभ हुआ, दो प्रतिशत का, यानी आपका आंसर कितना हो जाएगा, दो प्रतिशत के लाभ पर बेच रहा है, यानी दो प्रतिशत अधिक पर बेच रहा है, अंकित मूल्य से दो प्रतिशत अधिक पर बेच रहा है, ठीक। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपका आंसर। तो चलिए क्वेश्चन नंबर दो पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, एक व्यापारी एक घड़ी को उसके अंकित मूल्य के दस प्रतिशत छूट पर खरीदा तथा फिर उसके अंकित मूल्य से पचास प्रतिशत अधिक कर बेच दिया, तो बताइए कितना प्रतिशत का लाभ प्राप्त हुआ। चलिए क्वेश्चन को हल करते हैं। बोल रहा है कि अंकित मूल्य पर 10% छूट, यानी मान लीजिए अंकित मूल्य कितना है, 100 हो, हो जाएगा, कितना छूट मिल रहा है उसको, 10%, यानी कि 90 पर खरीद रहा है, ठीक, 90 पर खरीद रहा है। बोल रहा है कि अंकित मूल्य में 50% वृद्धि कर दे रहा है, यानी कि 100 में 50 के अगर वृद्धि कर देगा तो 150 में बेचेगा, ठीक, 150 में बेचेगा। तो देखिए अब उसको देखिए, खरीदा था 90 का, बेच रहा है कितने का, 150 का, तो कितना का लाभ हो गया उसको, लाभ हो गया उसको 60 का। कितने पर हो रहा है, 90 पर, खरीदा था 90 पर, बेच रहा है 150 में, तो लाभ हो गया 60 का, यानी कि लाभ कितना हो गया 60 का। कितना पर 60 लाभ हुआ, 90 पर, 90 पर गुणा 100, एक जीरो से एक जीरो कट गया, तीन दूनी छः होता है, तीन का नौ होता है, यानी कि दो सौ बटा में तीन, यानी इसका आंसर कितना होगा, छाछठ पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत आपका लाभ हो जाएगा। छाछठ पूर्णांक तीन बटा दो बटा तीन प्रतिशत कितना हो जाएगा आपका लाभ हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो चलिए क्वेश्चन नंबर दो का आंसर कितना हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर दो का आंसर ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर तीन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, क्रय मूल्य पर बीस प्रतिशत लाभ विक्रय मूल्य पर कितने प्रतिशत लाभ के बराबर है। क्वेश्चन हल्का सा छो-, छोटा है लेकिन बहुत ही कठिन है, थोड़ा सा समझना होगा यहाँ पे। देखिए कैसे कैसे बनेगा। बोल रहा है क्रय मूल्य पर बीस प्रतिशत लाभ, ठीक, क्रय मूल्य पर बीस प्रतिशत का लाभ, ठीक। तो देखिए मान लीजिए उसका क्रय मूल्य कितना था, सौ था, विक्रय मूल्य हो गया कितना, एक सौ बीस, तभी तो बीस प्रतिशत लाभ पर बेचा था। तो बोल रहा है कि विक्रय मूल्य पर कितना प्रतिशत लाभ के बराबर है, तो विक्रय मूल्य ये है और उसको कितना लाभ हो रहा था, बीस, तो बीस लाभ हो रहा था, अब बटा में एक सौ बीस। बोल रहा है ना कि विक्रय मूल्य पर कितना, तो विक्रय मूल्य कहाँ हो जाएगा, नीचे हो जाएगा। अपने आप से बोल रहा है कि विक्रय मूल्य पर आप बतलाइए, तो बीस का तो लाभ हो रहा था, लेकिन कितने पर लाभ बोल रहा है, एक सौ बीस पे गुणा सौ, ठीक, एक जीरो से एक जीरो कट गया, छः दूनी बारह होता है, यानी कि सौ बटा में छः, यानी कि सोलह छक्का छियानवे, सोलह छक्का छियानवे पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत, यानी कि सोलह पूर्णांक सोलह पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत आपका आंसर हो जाएगा। तो चलिए, मुझे विश्वास है कि आप लोग को समझ में आया होगा। यहाँ देखिए कुछ नहीं करना है, सौ से एक सौ बीस में बेच रहा है तो बोल रहा है कि विक्रय मूल्य पर कितना लाभ होगा, तो बीस ही रुपया लाभ हुआ था ना, कितना पर बोल रहा है विक्रय मूल्य पर, तो विक्रय मूल्य नीचे रख दिए, तो आंसर कितना आ गया, सोलह पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर चार की ओर चलते हैं। समझिए, बोल रहा है कि क्रय मूल्य विक्रय मूल्य पर तीस प्रतिशत लाभ हो रहा है, विक्रय मूल्य पर तीस प्रतिशत लाभ हो रहा है, यानी कि मान लीजिए उसका विक्रय मूल्य सौ है, उस पर कितना लाभ हो रहा था, तीस प्रतिशत, तो तीस प्रतिशत कम कितना हो जाएगा, सत्तर हो जाएगा। ठीक, तीस प्रतिशत कम कितना हो जाएगा, सत्तर हो जाएगा। तो बोल रहा है कि क्रय मूल्य पर लाभ कितना होगा, तो देखिए क्रय मूल्य पर कितना हो रहा है, तीस, और क्रय मूल्य बटा में आ जाएगा। ठीक, क्रय मूल्य बटा में आ जाएगा और गुणे सौ। देखिए एक जीरो से एक जीरो कट गया, तीन सौ बटा में सात, तीन सौ बटा में सात। देखिए यहाँ से भाग देते हैं हम, भाग दिया जाता है, सात सात चौके कितना होता है, अट्ठाईस। ठीक, दो बच गया, सात दूनी चौदह, ठीक, बच गया छः, तो छः यहाँ आ जाएगा, सात यहाँ आ जाएगा, यानी कि सैंता बयालीस दस बयालीस पूर्णांक छः बटा सात प्रतिशत आपका आंसर हो जाएगा। ठीक, छः बयालीस पूर्णांक छः बटा सात प्रतिशत आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर चलते हैं। ठीक, क्वेश्चन नंबर पाँच है, एक वस्तु को दो सौ सत्तर रुपये में बेचने पर उतना ही हानि हुआ जितना कि दस प्रतिशत लाभ पर बेचने से लाभ होता है, तो वस्तु का लागत मूल्य क्या होगा। चलिए क्वेश्चन को हल करते हैं। बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है कि दस प्रतिशत हानि, यानी कि दस प्रतिशत लाभ हो रहा है तो दस प्रतिशत की क्या हो रहा है, हानि हो रहा है। तो दस प्रतिशत की जब हानि होगा तो एक बटा दस लिखाएगा। दस में हो खरीदा था, एक की हानि हो रहा है तो दस से नौ में खरीदा था, बेचा था, यानी कि बेचा था नौ में, खरीदा था दस में, बेचा है, बेच रहे हैं नौ में। तो देखिए नौ बराबर कितना है, दो सौ सत्तर है। नौ बराबर कितना है, दो सौ सत्तर। नौ तीन कितना होता है, सत्ताईस, यानी कि दो सौ, मतलब दो सौ कितना होगा, दो सौ सत्तर को काट दिया तो कै मिनट में कट गया, तीस मिनट में। तो जब एक अनुपात का मान तीस आ गया तो दस अनुपात का मान कितना हो गया, तीन सौ आपका आंसर हो गया। यही तो पूछ रहा है क्रय मूल्य, क्रय मूल्य ही पूछ रहा है कि क्रय मूल्य आपका कितना होगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर छः की ओर चलते हैं। मुझे विश्वास है कि आप लोग को रेशियो मेथड से समझ में आ रहा होगा, क्योंकि हम लोग प्रतिशत से ही रेशियो मेथड से पढ़ रहे हैं, रेशियो मेथड से ही हम लोग पढ़ रहे हैं। प्रतिशत पढ़ लिए, profit and loss अब खत्म होने की कगार पर है, तो हम लोग रेशियो मेथड को तो आप लोग समझ ही चुके होंगे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर छः की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छः है, एक वस्तु बेच बेचने पर क्रय मूल्य के एक बटा चार के बराबर लाभ होता है। यदि वह तीन सौ पचहत्तर रुपये में बेचा जाता है तो उसका लागत मूल्य बताओ। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, चलिए इस क्वेश्चन को हल करते हैं। क्रय मूल्य के एक बटा चार, एक बटा चार लाभ होता है। देखिए एक बटा चार, क्रय मूल्य का ना, तो क्रय मूल्य नीचे वाला है, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य नीचे वाला है, कितना लाभ हो रहा है एक का। तब देखिए जब क्रय मूल्य चार है, एक का लाभ हो रहा है कि चार से क्या हो जाएगा, पाँच से पाँच हो गया, यानी कि पाँच रुपया क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य हो जाएगा, यानी कि पाँच अनुपात क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य। अब विक्रय मूल्य ही दिया है कितना, तीन सौ पचहत्तर, ठीक, तीन सौ पचहत्तर। तो पाँच सात कितना होता है, पैंतीस, अब पाँच पाँच कितना होता है, पच्चीस, ठीक। तो एक अनुपात का मान कितना हो गया, पचहत्तर, पचहत्तर, एक अनुपात का मान कितना हो गया, पचहत्तर। ये चार अनुपात का मान कितना हो जाएगा, पचहत्तर और गुणे चार, तो चार पचे बीस हासिल दो, चार सत्ते अट्ठाईस, दो कितना हो जाएगा, तीस, तीन सौ रुपया आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि क्रय मूल्य तीन सौ हो जाएगा। क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सात की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, यदि किसी वस्तु का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का आठ बटा पाँच गुना है तो उस पर लाभ प्रतिशत क्या होगा। देखिए बोल रहा है क्रय विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का, क्रय मूल्य का, क्रय मूल्य का का माने क्या होता है, गुणा होता है, आठ बटा पाँच गुना है, आठ बटा पाँच गुना। तो देखिए क्रय मूल्य को इधर लाएंगे तो विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य और बटा में क्रय मूल्य, ठीक, बटा में क्रय मूल्य हो गया बराबर, बराबर आठ बटा पाँच। तो देखिए विक्रय मूल्य था आठ, क्रय मूल्य था पाँच, तो कितना का लाभ हो रहा है यहाँ, तीन का लाभ हो रहा है, किसके रिस्पेक्ट में, पाँच के रिस्पेक्ट में, और गुणे सौ। तो बीस पाँच कितना होता है, सौ होता है, बीस पाँच कितना होता है, सौ होता है। तो बीस तिहाई कितना हो जाएगा, साठ प्रतिशत आपका क्या हो जाएगा, लाभ हो जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर कितना हो जाएगा, साठ प्रतिशत। तो क्वेश्चन नंबर सात का आंसर कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर आठ की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, एक चावल व्यापारी बेचने में बीस प्रतिशत कम वजन तौलता है और साथ ही खरीद दर से दस प्रतिशत अधिक विक्रय मूल्य घोषित करता है, तो कुल प्रतिशत लाभ बताएं। देखिए बहुत ही मस्त क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि पीछे भी ऐसे क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो देखिए आप लोग को समझने में कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि आप लोग इसका क्वेश्चन हम बना चुके हैं। तो चलिए क्वेश्चन को हल करते हैं। बोल रहा है कि वजन पर बीस प्रतिशत कम तौल रहा है, तो देखिए पहले भी हम बतला चुके हैं कि मान लीजिए एक के जी कोई वस्तु खरीद रहे हैं हम, तो एक के जी का मतलब कौन चीज़, एक हज़ार ग्राम, नहीं एक ग्राम का मान लेते हैं एक रुपया है, तो एक के जी का एक हज़ार रुपया हो जाएगा। तो एक हज़ार ग्राम का मूल्य एक हज़ार रुपया, क्योंकि एक ग्राम का एक रुपया मान रहे हैं तो एक एक हज़ार ग्राम का कितना हो जाएगा, एक हज़ार रुपया हो जाएगा। तो बोल रहा है ना कि वजन पर बीस प्रतिशत कम तोल रहा है, तो बीस प्रतिशत कम तोलने का मतलब आठ सौ ग्राम तोल रहा है, आठ सौ ग्राम। देखिए वास्तव में ये आठ सौ ग्राम बेच रहा है, लेकिन एक हज़ार के जगह पर एक हज़ार खरीदा था लेकिन आठ सौ ग्राम बेच रहा है। तो देखिए जब एक हज़ार आठ सौ ग्राम का मूल्य कितना हो जाएगा उसका, आठ सौ रुपया हो जाएगा, क्योंकि एक ग्राम का एक रुपया था तो आठ सौ ग्राम का आठ सौ रुपया एक्चुअली उसका पूरा रेट। देखिए बेच रहा है उसका पड़ा आठ सौ रुपये का, क्योंकि आठ सौ ग्राम ही तोल रहा है, लेकिन वो जो अंकित था मूल उससे दस प्रतिशत अधिक लेकर बेच रहा है, घोषित करता है दस प्रतिशत अधिक, यानी कि इसका दस प्रतिशत अधिक कितना हो जाएगा, एक हजार का एक सौ दस बटा में सौ, सौ से सौ कट जाएगा, यानी कि कितना हो जाएगा ग्यारह सौ रुपया में बेच रहा है। आठ सौ ग्राम कितना में बेच रहा है, ग्यारह सौ रुपया में, और उसको आठ सौ पड़ा था कितना में, आठ सौ रुपया का। तो देखिए कितना का लाभ हो रहा है, तीन सौ का लाभ हो रहा है, तीन सौ का उसको लाभ हो रहा है, तीन सौ रुपये का लाभ हो रहा है, ठीक ठीक, तीन सौ रुपये का लाभ हो रहा है। तो पूछ रहा है कि प्रतिशत लाभ कितना होगा, तो देखिए तीन सौ रुपये का लाभ हो रहा है, कितने में हो रहा है, आठ सौ रुपये में हो रहा है, क्योंकि आठ सौ ग्राम बेचा था तो आठ सौ ग्राम बेचा था तो कितने रुपए का उसको पड़ा, आठ सौ रुपये का, तो उसी के रिस्पेक्ट में बनेगा, उसी के रिस्पेक्ट में बनेगा, गुणे सौ, दो सौ दो जीरो कट जाएगा, ठीक, तो तीन सौ अब बाटा में आठ, यानी कि आपका सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत आपका लाभ हो जाएगा, सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत आपका लाभ हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर नौ की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है, टीवी के मूल्य में तीस प्रतिशत की वृद्धि हो गई तथा उसके संख्या में बीस प्रतिशत की कमी हो गई तो बिक्री पर क्या प्रभाव पड़ेगा। देखिए जब भी आप लोग कुछ खरीदने जाते होंगे तो जब सामान का रेट बढ़ जाता है तो कोई भी व्यक्ति उसको कम खरीदने लगता है, ठीक, कोई भी व्यक्ति उसको कम खरीदने लगता है। जैसे कि जैसे मान लीजिए टमाटर पिछले साल बढ़ा था, रेट बढ़ा था, दो सौ रुपये किलो हो गया था, तो उसको लोग खरीद रहे थे, लेकिन सौ ग्राम, दो सौ ग्राम, चाहे अढ़ाई सौ ग्राम खरीद रहे थे। लेकिन जब सस्ता होता है तो वही अढ़ाई किलो, तीन किलो, पाँच किलो लोग घर ले जाते हैं, ठीक। तो वैसा ही है, जब वृद्धि हुआ तो सामान कम खरीदा गया, ठीक, यानी कि टीवी टीवी कम खरीदा गया, तो वही क्वेश्चन है। तो चलिए इसको हल करते हैं, कैसे हल किया जाता है देखिए। देखिए बोल रहा है कि तीस प्रतिशत वृद्धि हो रहा है, यानी कि मूल्य में तीस प्रतिशत, तो दस से कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। देखिए तीस प्रतिशत का मतलब कौन चीज, दस बटा सौ, तीस बटा सौ, यानी कि दस पहले था, तीन के बढ़ रहा है तो दस से तीन हो, तेरह हो गया। अब बोल रहा है कि बीस प्रतिशत कमी, तो बीस प्रतिशत कम क्या हो गया, सौ, बीस पचे सौ, यानी कि एक बटा पाँच, यानी कि पहले पाँच था, अब कितना हो गया, एक कम हो गया, तो पाँच से चार हो गया। अब देखिए क्या करना है आपको, आपको इसको गुणा कर देना, पाँच दहा पचास हो जाएगा यहाँ पे, या तेरह चौका का कितना हो जाएगा, बावन हो जाएगा। तो देखिए कितना बढ़ रहा है, दो बढ़ रहा है, किसके रिस्पेक्ट में, पचास के रिस्पेक्ट में गुणे सौ, पचास दूनी कितना होता है सौ, यानी कि दो दूनी चार प्रतिशत का क्या हो जाएगा, वृद्धि हो जाएगा, चार प्रतिशत का वृद्धि हो जाएगा। तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर कितना हो जाएगा, चार प्रतिशत। तो ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी आपका आंसर हो गया, चार प्रतिशत लाभ हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर दस की ओर चलते हैं और इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर दस है।
और इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति बीस प्रतिशत छूट पर एक रेडियो खरीदता है, सात सौ बीस रुपया में बेचकर भी वह बीस प्रतिशत का लाभ कमाता है, तो रेडियो का अंकित मूल्य क्या होगा। देखिए क्वेश्चन, चलिए क्वेश्चन को हल करते हैं। देखिए बोल रहा है कि दस बीस प्रतिशत के छूट हो रहा है, बीस प्रतिशत छूट का मतलब क्या चीज, बीस पच्चीस सौ, यानी कि एक बटा पाँच, पाँच में था अंकित मूल्य पाँच था, एक की छूट रहा है, यानी कि एक की छूट हो रहा है तो चार में बेचेगा, और वही बेच रहा है कितने में खरीद रहा है और उसी पर बेच रहा है, यानी कि सात सौ बीस रुपये पर ही बेच रहा है, तो उसको कितना प्रतिशत का लाभ हो जा रहा है, बीस प्रतिशत का लाभ हो जा रहा है, यानी कि इतना ही पे बेच रहा है तो उसको क्या कितने पर लाभ हो रहा है, बीस प्रतिशत लाभ हो जा रहा है, यानी कि अठारह चौका कितना हो जाएगा, बहत्तर, अठारह चौका बहत्तर। बोल रहा है कि अंकित मूल्य क्या होगा, तो अंकित मूल्य क्या हो जाएगा, अठारह पचे नब्बे, यानी कि नौ सौ रुपया आपका अंकित मूल्य हो जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर कितना हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नौ सौ रुपया। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। यदि आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें तथा इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें तथा बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।